Hello friends, welcome to Coding Tech. Coding Tech में आपका स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो के थ्रू सिखाने वाला हूं कि आप अपने WHM में packages कैसे क्रिएट कर सकते हैं। WHM web host manager, जहां पर आप मल्टीपल अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, जहां पर आप मल्टीपल वेबसाइट्स के लिए cPanel क्रिएट कर सकते हैं और आप अपने सर्वर को मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि सपोज कुछ नए वेबसाइट कंपनी जैसे मार्केट में आ रही हैं या कुछ नए डेवलपर्स आ रहे हैं, तो वो जिन कंपनीज के लिए एज ए फ्रीलांसर या फिर एज ए कंपनी वेबसाइट बनाते हैं, तो 70-80% चांसेस होते हैं कि कस्टमर होस्टिंग भी उन्हीं से बाय कर लेता है। अब कस्टमर जब होस्टिंग बाय करता है तो कस्टमर की अपनी खुद की एक रिक्वायरमेंट होती है कि मुझे टू जी बी स्पेस चाहिए, वन जी बी स्पेस चाहिए, फाइव जी बी स्पेस चाहिए, टेन जी बी, जिसके बेसिस पे वेबसाइट कंपनीज उनसे चार्जेस करती है। सो, हम क्या करते हैं, जब भी हम WHM में कस्टमर का अकाउंट क्रिएट करते हैं तो हम उससे पहले डिफॉल्ट कुछ packages बना लेते हैं कि हमें हमने packages बना लिए वन जी बी का अलग, टू जी बी का अलग, फाइव जी बी का अलग। सो, ये एक बहुत अच्छा तरीका है कस्टमर से कस्टमर को Package असाइन करने का, और जिसके कारण आप अपना रेकरिंग इनकम जनरेट कर सकते हैं WHM के थ्रू। बिकॉज क्योंकि अगर आप एनालाइज करो या मार्केट रिसर्च करो तो 60% कस्टमर्स जो होते हैं वो वेबसाइट दोबारा रिन्यू करते हैं, और जब सेकंड टाइम आप उनकी वेबसाइट रिन्यू करते हो, उनकी होस्टिंग रिन्यू करते हो, तो जो आप वो पैसा कमाते हो एक तरह से वो आपका बोनस होता है उस ईयर का। सो, चलिए गाइस सीखते हैं कि हम Package कैसे क्रिएट कर सकते हैं WHM के अंदर। सबसे पहले आपको अपने WHM में लॉगिन करना है। जब भी आप रीसेलर होस्टिंग बाय करेंगे तो आपको WHM का आईडी पासवर्ड मिलेगा। सो राइट साइड में आप यहाँ पर देख रहे हैं ऐड ए Package का ऑप्शन भी है, और आप लेफ्ट साइड में सर्च बॉक्स में भी जैसे Package टाइप करेंगे तो एक Package का कॉलम आ जाएगा जहाँ पर add a package, delete a package, edit a package और फीचर मैनेजर है। तो मैं सबसे पहले ऐड ए Package पे क्लिक करूंगा। मुझे यहाँ पर Package का नेम असाइन करना है। जैसे मैंने Package का नेम असाइन कर दिया, तो कई कंपनीज असाइन करती हैं सिल्वर, गोल्ड, कई करते हैं Package के नेम के हिसाब से one G B, two G B, five G B, ten G B, unlimited. So it's depend on you कि आप Package का नेम क्या रखना चाहते हैं। सपोज मैंने वन जी बी रख लिया कि मैं वन जी बी के कस्टमर्स मेरे अलग हैं, टू जी बी के अलग हैं, फाइव जी बी के अलग हैं। वन जी बी वाले को मैं होस्टिंग ईयरली ट्वेंटी फाइव हंड्रेड दे रहा हूँ, टू जी बी वाले को फाइव थाउजेंड, फाइव जी बी वाले को टेन थाउजेंड एंड अनलिमिटेड वाले को fifteen thousand, twenty thousand. It's depend on the company and it's depend on the customer कि कस्टमर किस लेवल का है। And second one thing is unlimited space का मतलब ये नहीं है कि कस्टमर अनलिमिटेड वेबसाइट उसके अंदर होस्ट कर सकता है या अनलिमिटेड फाइल्स अपलोड कर सकता है। अनलिमिटेड स्पेस का मतलब ये कि जो आपकी रीसेलर होस्टिंग का मैक्सिमम स्पेस है उससे ज्यादा स्पेस वो कस्टमर यूज नहीं कर सकता। सो, मैंने वन जी बी स्पेस दे दिया, मैंने यहाँ पर डिस्क कोटा दे दिया one zero two four M B is converted into one G B. Maximum bandwidth कितना देना चाहते हैं आप, अनलिमिटेड देना चाहें तो अनलिमिटेड दे सकते हैं। एफ टी पी अकाउंट्स कितना देना चाहते हैं, फाइव देना चाहते हैं अनलिमिटेड। ईमेल अकाउंट, जैसे अब कोई वन जीबी वाला कस्टमर है, अब उसको ये तो है नहीं कि हम टेन ईमेल दे दें, फिफ्टी ईमेल दे दें अनलिमिटेड, तो यहाँ पर आप डिफाइन कर सकते हो कि वो पाँच ईमेल आईडीज क्रिएट कर सकता है, कॉर्पोरेट टेन क्रिएट कर सकता है, तो it's depend on you. Maximum quota पर ईमेल कितना देना चाहते हैं, जैसे आपने वन जीबी दिया है तो यहाँ पर आप अनलिमिटेड रख लीजिए, कस्टमर मैक्सिमम वन जीबी ही यूज कर पाएगा। अब वन जीबी के अंदर उसने किसी को टू हंड्रेड एम बी देना है, किसी को थ्री हंड्रेड एम बी देना है, किसी को वन हंड्रेड, तो वो उसके ऊपर आप छोड़ दीजिए, तो इसको आप अनलिमिटेड कर सकते हैं। मैक्सिमम ईमेल ई लिस्ट कितना देना चाहते हो, कितने डाटाबेस, ये सब आप डिफॉल्ट अनलिमिटेड रहने दीजिए, इसको आप मत छेड़िए। मैक्सिमम एड ऑन डोमेन्स, अगर आप कस्टमर को रीसेलर होस्टिंग दे रहे हैं या आप कस्टमर को मल्टीपल डोमेन्स वाली होस्टिंग दे रहे हैं, तो आपको यहाँ पर एड ऑन्स में राइट्स देने हैं उसको कि आपको फाइव डोमेन्स वो ऐड कर सकता है, टेन डोमेन्स कर सकता है या अनलिमिटेड कर सकता है। अदरवाइज आप उसको जीरो भी छोड़ सकते हैं अगर वो सिंगल डोमेन होस्टिंग आपसे बाय कर सकता है। ये डिफॉल्ट अनलिमिटेड रहने दिए। मैक्सिमम परसेंट ऑफ फेल और डेफर्ड मैसेज, इसको भी अनलिमिटेड रहने दीजिए। अब यहाँ पर आ जाती है सेटिंग्स की ऑप्शंस हैं, dedicated IP, shell access. Dedicated IP, जब हम किसी कस्टमर को डेडिकेटेड सर्वर असाइन करते हैं, वीपीएस देते हैं, तो उस केस में हम डेडिकेटेड आईपी उसको कस्टमर को देते हैं। शेल एक्सेस अगर आप दे देंगे तो वो आपके रीसेलर अकाउंट को भी एक्सेस कर सकता है, तो इसलिए आपने उसको सिर्फ सीजीआई एक्सेस देना है, उसके अलावा कोई एक्सेस नहीं देना। ये डिफॉल्ट हैं, change theme, feature list and local language, तो यहाँ पर आप उसको डिफॉल्ट इंग्लिश रहने दीजिए एंड ऐड पे आप क्लिक कर दीजिए। तो ये आपका सक्सेसफुली एक अकाउंट क्रिएट हो गया वन जीबी का। ऐसे आप मल्टीपल अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, five GB, ten GB, twenty GB. अब सपोज मैं क्रिएट अकाउंट पे मैं चेक कर, अब मैं चेक करना चाहता हूँ कि मैंने जो Package बनाया वो रियली में बन गया या नहीं बन गया। तो जैसे मैं क्रिएट अ न्यू अकाउंट पे क्लिक करूंगा, यहाँ पर आ रहा है ऑप्शन चूज अ Package, और जैसे मैं चूज अ Package पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर डिफॉल्ट वो वन जीबी आ रहा है। तो अब जब हम यहाँ पर किसी कस्टमर का डोमेन नेम डालेंगे या उसके जो भी हमने इन्फॉर्मेशन है वो डालेंगे, तो वन जीबी जैसे स्पेस डालेंगे, वो वन जीबी Package जैसे सेलेक्ट करेंगे, तो जो हमने स्पेसिफिकेशन, जो हमने रिसोर्सेज उसको वन जीबी में दिए हैं, वो सारी रिसोर्सेज उसको असाइन हो जाएंगी। सो गाइस होपफुली आपको समझ आ गया होगा कि आपको Package को कैसे ऐड करना है, और अगर आप चाहें उस Package को डिलीट करना या एडिट करना चाहें तो आप डिलीट और एडिट भी कर सकते हैं। आप इसको सिलेक्ट करें और डिलीट पे क्लिक करेंगे तो ये Package डिलीट हो जाएगा, एंड एडिट पे क्लिक करेंगे और वन जीबी पे क्लिक करेंगे और आप एडिट करेंगे तो वो Package को आप एडिट भी कर सकते हैं। सो गाइस होपफुली आपको समझ आ गया होगा कि आपको WHM के अंदर Package को कैसे क्रिएट करना है, डिलीट करना है, एडिट करना है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो please like this video and subscribe my YouTube channel, ताकि मैं इसी तरह की और भी अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लाता रहूं और आपको शेयर करता रहूं। Thank you, bye bye, see you in next video.